जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी Current Affairs की क्लास पर। मैं हूं आप सभी का राजा गुप्ता। एक और important topic wise king series में टॉपिक लेकर के आया हूं। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है इंडेक्स और सूचकांक। दोस्तों आप सभी का ये जो सीरीज है किंग सीरीज जारी है, इसके पहले भी मैंने एक आपको वीडियो पहले ही दे दिया है। तो 2022 2023 जितने भी इंपॉर्टेंट सूचकांक हैं भारत के सभी एग्जाम्स के लिए जरूरी, उसे यहां पे हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, इसके पहले हमने अवार्ड्स एंड ऑनर, हमने ये वाला आपको सेक्शन दे दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो प्लेलिस्ट बनी है, आप जाइए वहां पर उस वीडियो को भी देख सकते हैं। और आज आप देख पा रहे हैं सूचकांक व इंडेक्स। दोस्तों आप लोगों के लिए टेस्ट भी रखा है हमने यहाँ पर, इंपॉर्टेंट इंडेक्स का यहाँ पर टेस्ट भी रखा है। जो भी आप आज क्लास में पढ़ेंगे उसका आपका टेस्ट होगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, पूरे प्रश्नों का टेस्ट होगा, लाइव टेस्ट होगा, आपकी रैंक पता चलेगी। आप मेरे से डायरेक्ट वहां पे बात भी कर सकते हो। 27 मई को टेस्ट है, एप्लीकेशन में 10 बजे 10 से 40 फ्री टेस्ट है, फ्री टेस्ट है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई, क्लिक करोगे और डायरेक्ट आप टेस्ट पे पहुंच जाओगे। इस प्रकार से आपकी रैंकिंग भी जारी की जाती है। आपको इसकी पीडीएफ प्राप्त करनी है तो आपको Raja Gupta current affairs Telegram channel search करना है, जहां पर आपको फ्री पीडीएफ भी मिल रही है। तो पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। आइए देखते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में वर्ल्ड हैप्पीनेस index 2023 जारी की गई और भारत की रैंक क्या है? What is India's rank in World Happiness Index 2023? तो आपको याद रखना है दोस्तों, 126 रैंक है भारत की वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है, आपसे पूछा जा सकता है। तो ये है यूनाइटेड नेशंस के सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क। तो United Nations Sustainable Development Solution Network के द्वारा इसे जारी किया जाता है। इसमें बहुत सारे डायमेंशन देखे जाते हैं जिस आधार पर वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जारी किया जाता है। किसी देश में पर्सनल फ्रीडम कितना दिया गया है, किसी देश में सोशल सपोर्ट कितना है, वहां पे भ्रष्टाचार की क्या स्थिति है, उसी आधार पर यह जारी किया जाता है। अब आपसे ये पूछा जा सकता है कि कौन सा देश सबसे ऊपर है, तो आप बताएंगे कि फिनलैंड, और जो फाइन है, जो अच्छा है, वही तो पहले नंबर पर रहेगा। तो फिनलैंड सबसे पहले स्थान पर है लगातार छठवें साल से। यहां पर अगर हम स्थिति देखें तो सबसे नीचे अफगानिस्तान है। यहां पे भ्रष्टाचार भी है और आतंकवाद भी है। सबसे नीचे अफगानिस्तान है 137 प्लेस पर। मैंने आपको सारी डिटेल्स बताई है। फिनलैंड के बाद डेनमार्क, आइसलैंड, इजराइल, ये पूरा प्लेस है खुशहाल देशों का। यहां पर देखिए यूएसए की रैंकिंग देखें तो यहां पर 15 है, भारत के पड़ोसी देश में चीन की रैंक 64 है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने।
सेलिब्रिटी ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट 2022 में सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बने? Who has become the most valuable celebrity in the celebrity brand valuation report? तो इसका राइट आंसर होगा रणवीर सिंह। प्यारे दोस्तों, रणवीर सिंह सबसे वैल्यूएबल मूल्यवान सेलिब्रिटी बने हैं। The most valuable celebrity report भी जारी करा गया। और यहां पर बात करें जो इसकी शीर्षक है वो है बियॉन्ड द मेन स्ट्रीम। ये जो रिपोर्ट की टाइटल है वो है बियॉन्ड द मेन स्ट्रीम और इसमें सबसे ऊपर ये है। दूसरे नंबर पे विराट कोहली है, 176.9 मिलियन डॉलर इनकी ब्रांड वैल्यू है। और थर्ड नंबर पे है अक्षय कुमार। अगला प्रश्न ये रहा, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में आईआईटी बॉम्बे को भारत में कौन सा स्थान मिला है? What is the rank of IIT Bombay in India in the QS World University ranking? तो देखिए इसको स्थान मिला है तीसरा, भारत में पहला स्थान मिला है, भारत में पहला स्थान, इसका राइट आंसर होगा भारत में पहला स्थान मिला है आईआईटी बॉम्बे को। आपको ये बात याद रखना है। और अगर दुनिया में बात करें तो पूरी दुनिया में इसकी रैंक 47 है और वो इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, तो आईआईटी बॉम्बे को 47 प्लेस मिला है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज रैंकिंग में। इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में भारत में पहला है और पूरी दुनिया में 47 है। आईआईटी बॉम्बे को 80.4 अंक हासिल हुए हैं। और दिल्ली का भी नाम आता है, इसका नाम है आईआईटी दिल्ली, जिस जो 48 प्लेस पर है। अब यहां पर बात करें तो सबसे बेहतर प्रदर्शन करने वाला यूनिवर्सिटी कौन सा है, तो आपने सुना होगा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, जो कि अमेरिका में है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक जारी किया गया, इसमें आतंकवाद का सबसे प्रभावित देश कौन सा है? According to Global Terrorism Index 2023, which country is most affected by terrorism? तो आप सभी को पता है तालिबानी कहां पाए जाते हैं, अफगानिस्तान में पाए जाते हैं। और अफगानिस्तान में सबसे अधिक जो है आतंकवाद है इस सूचकांक में बताया गया है। और इसमें भारत का रैंक 13 है, भारत इसमें 13 रैंक पर है। किस रैंक पर है? 13 रैंक पर है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक का 10वां संस्करण जारी किया गया है और इसमें सबसे नीचे, सबसे ऊपर आतंकवाद में आप कहेंगे तो आपको याद रखना है वो है अफगानिस्तान। अब सवाल ये उठता है कि ये सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो ये आईईपी यानी institute for economic and peace, इसके द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है। इसमें आतंकवादी गतिविधि के मामले यानी टेररिस्ट एक्टिविटीज के बारे में बताया जाता है। दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश कौन सा बन गया है? तो दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश आपको पता होना चाहिए आपका भारत है। इसने चाइना को पीछे छोड़ दिया है और सबसे ज्यादा आबादी बना दी है। अब इंपॉर्टेंट ये तो आपको पता है कि भारत ने चाइना को छोड़ा, लेकिन इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये रिपोर्ट किसने पेश की है, तो ये है संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। ये आपसे पूछा जाएगा, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया। भारत में अब पॉपुलेशन 142.86 करोड़ हो गई है। वहीं पे चाइना की बात करें तो एक सौ बयालीस दशमलव सत्तावन करोड़ चीनी है। ये संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के बारे में हम बता दें आपको तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। इसका काम होता है प्रजनन स्वास्थ्य, यानी किस प्रकार से पॉपुलेशन बढ़ रही है वो सारे रिपोर्ट तैयार करना। 1967 में इसके द्वारा ये स्थापित हुआ और रिपोर्ट का नाम है state of world population report. ठीक है, अगला प्रश्न है, हुरून का ग्लोबल यूनिकॉर्न index 2023 जारी किया गया। यूनिकॉर्न संख्या के मामले में भारत को कौन सा स्थान मिला? What is India's rank in terms of numbers of unicorns in Hurun Global Unicorn Index? तो फ्रेंड्स भारत को इसमें तीसरा स्थान मिला है हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स में। अब आप सोच रहे होंगे सर यूनिकॉर्न क्या होता है, बताएंगे, थोड़ा धैर्य रखिए, थोड़ा सब्र करिए। तो यूनिकॉर्न उसे कहते हैं, ये जो टर्म होता है जिस कंपनी की वैल्यूएशन वन डॉलर बिलियन हो जाती है। अगर रुपयों में बात करें तो 8000 करोड़ रुपए जिस कंपनी की वैल्यूएशन पहुंच जाती है उस कंपनी को यूनिकॉर्न बोला जाता है। और इसी मामले में भारत पूरी दुनिया में तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। भारत में 63 यूनिकॉर्न है, पूरी दुनिया में सबसे ऊपर अमेरिका है। ठीक है, अमेरिका पहले नंबर पर है और दूसरे नंबर पे चाइना है और तीसरे नंबर पे भारत है। यह यहां पर आप पूरा रिपोर्ट देख पा रहे हैं, 666 यूनिकॉर्न है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। अगला प्रश्न, देश के सबसे अधिक संपत्ति वाले चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? Who is the chief minister with the most assets in the country? तो दुनिया, दुनिया नहीं, भारत के, भारत के सबसे अमीर वो है व्यक्ति, इनका नाम है जगन मोहन रेड्डी। क्या नाम है? जगन मोहन रेड्डी देश के सबसे अमीर, इनकी वेल्थ है 510 करोड़। पेमा खांडू सेकंड नंबर पे 163 करोड़, नवीन पटनायक 63 करोड़ और सबसे गरीब है ममता बनर्जी 15 लाख, पिनराई विजयन 1.2 करोड़। वाह क्या खेल है भाई। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं कितने अमीर हैं, ये तो डाटा वो ऑफिशियल जारी किया गया है। तो ये जो रिपोर्ट होती है किसके द्वारा जारी की जाती है? ADR, association for democratic reforms के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया, जिसमें मुख्यमंत्रियों के बारे में बताया गया कौन कितना अमीर है।
सबसे अधिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निवेश वाला देशों में भारत की रैंक क्या है? What is India's rank among the countries with the highest AI investment? तो सबसे अगर बात करें तो भारत पांचवें नंबर पे है, जहां पर पांचवा ऐसा देश है जहां पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में निवेश किया जा रहा है। सबसे पहले स्थान पर अमेरिका है। अब ये जो रिपोर्ट है किसके द्वारा जारी की गई है, तो स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय का आपने नाम सुना होगा, और इन्होंने इस रिपोर्ट को जारी की और भारत को पांचवा स्थान दिया है। यहां पर भारत में 3.2 अरब डॉलर का एआई सेगमेंट में निवेश हुआ है, इन्वेस्टमेंट हुआ है। सबसे ऊपर यूएसए है, सेकंड प्लेस पे चाइना है और थर्ड प्लेस पे यूनाइटेड किंगडम है, फोर्थ प्लेस पे इजराइल है और हमारा भारत यहां पर आप देख पा रहे हैं, ये यहां पर है। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। विश्व बैंक के रसद प्रदर्शन सूचकांक 2023 जारी किया गया, भारत की कौन सी रैंक है? What is India's rank in world's logistic performance index? तो लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत का 38 प्लेस है। भारत दुनिया में अड़तीसवें स्थान पर है रसद प्रदर्शन सूचकांक में। ये लॉजिस्टिक क्या होता है भैया? तो लॉजिस्टिक वो होता है, लॉजिस्टिक उस क्षेत्र को बोलते हैं जहां पे ट्रांसपोर्ट किया जाता है। किसी भी इकोनॉमी के लिए ट्रांसपोर्टेशन, जो माल ढुलाई होती है वो बहुत जरूरी होती है। अगर उसमें वो अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा तो उसकी इकोनॉमी अच्छे से नहीं चलेगी। तो ये वर्ल्ड बैंक ग्रुप के द्वारा जारी किया जाता है ये रिपोर्ट, ठीक है। और इसमें सबसे नंबर वन स्थान पर कौन सा देश है भैया? सिंगापुर है। दूसरा स्थान खुशी वाला देश फिनलैंड है, तीसरा स्थान जर्मनी का है। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं जो लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस में अच्छा देश काम कर रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, आप बिहार की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान की, भारत के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो अनअकैडमी आपकी तैयारी में बहुत हेल्प करने वाला है। भारत के हर कोर्स आपको अनअकैडमी एप्लीकेशन पर मिल जाते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, उसके बाद आप अपना एग्जाम सेलेक्ट कीजिए। एग्जाम सेलेक्ट करने के बाद आप आराम से Free Class और प्लस क्लास दोनों देख सकते हैं। फ्री क्लासेस तो वहां दिन भर चलती है, आप अगर रेगुलर कोर्सेज को पढ़ना चाहते हैं तो वहां भी आप एनरोल कर सकते हैं। इसी सेगमेंट में एसएससी का अभी बहुत सारा एग्जाम हो रहा है। एसएससी की तैयारी करते हैं आप 12 महीने, जिसमें 6 महीने मुफ्त मिलता है, तो पांच हजार नौ सौ छत्तीस रुपए में ईएमआई भी है जो दो सौ तीन सौ रुपए महीना पड़ती है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और 24 महीने की तैयारी 6 महीना इसमें फ्री है, सात हजार छप्पन रुपए में आप कर सकते हो। ये ऑफर केवल आज के लिए है। Raja C A ten code use करना जरूरी है, तभी आपको यहां पर और डिस्काउंट मिल जाएगा राजा सी ए टेन।
बहुत सारे बैचेस लॉन्च हुए हैं, ये लक्ष्य बैच, आज ही ये बैच लॉन्च हुआ है, इसके अलावा सीजीएल बैच, बहुत सारे बैच लॉन्च हुए, बहुत सारे टॉपर्स यहाँ से बने हैं। आइए देखते हैं राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक S S S E E I 2021-22 का रिपोर्ट पेश किया गया। तो इसमें ये रिपोर्ट किसने पेश किया है? तो ऊर्जा दक्षता bureau, bureau of energy efficiency के द्वारा राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक जारी किया गया है। और इसमें सबसे पहला नंबर आता है आंध्र प्रदेश का, जिसने एनर्जी इफिशियंसी के सेगमेंट में बहुत अच्छा काम किया है। दूसरा प्लेस आता है कर्नाटक का, थर्ड केरल का, चौथा राजस्थान का। इस रिपोर्ट को भारत के जो वर्तमान यूनियन पावर और रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर हैं, इनका नाम है राजकुमार सिंह, इन्होंने इस रिपोर्ट को अभी जारी किया है और बताया कौन-कौन से राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक में अच्छा काम कर रहे हैं। आप सभी को पता है एनर्जी इफिशिएंटली यूज होनी चाहिए। फ्रीडम हाउस इंडेक्स जारी किया गया, इसमें सबसे कम रैंक वाला देश कौन सा है? Which country is the lowest rank country in the Freedom House Index? तो फ्रीडम हाउस इंडेक्स में सबसे जो कम आजादी मिलती है जो कि तिब्बत है, जो चाइना के अंडर आता है। फ्रीडम हाउस इंडेक्स में सबसे कम रैंक वाला देश है, आपको याद रखना है, वो है तिब्बत। ये पूछा जा सकता है लीस्ट फ्री इंडेक्स। अब यहां पर आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि ये किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो global watch dog, watch dog Freedom House के द्वारा इसे जारी किया जाता है। नेक्स्ट, भारत में महिला और पुरुष 2022 रिपोर्ट के अनुसार 2036 तक भारत का जो सेक्स रेशियो है कितना होगा? What will be the sex ratio of India by 2036 as per the women and men report in India? तो देखिए भारत में जो सेक्स रेशियो है बढ़ेगा, भारत में सेक्स रेशियो बढ़ जाएगा। सेक्स रेशियो क्या होता है? 1000 पुरुषों में जितनी महिलाएं उपस्थित, जितनी महिलाएं होती हैं, जितनी किसी भी, अभी देखिए 943 भारत का सेक्स रेशियो है, तो ये कहलाता है सेक्स रेशियो, ठीक है। अभी महिलाओं की संख्या कम है पर धीरे-धीरे बढ़ रही है, ऐसा रिपोर्ट में बताया गया है। तो 2011 के सेंसेक्स अकॉर्डिंग 943 भारत की सेंसेक्स है। अगला प्रश्न ये रहा, स्टेटस ऑफ टाइगर्स 2022 रिपोर्ट पेश किया गया। भारत में टोटल बाघों की संख्या कितनी है? What is the total number of tigers in India as per the status of tigers report? तो टाइगर रिपोर्ट जारी किया गया, इसमें भारत में बाघों की संख्या 3167 है, 167 टाइगर प्रेजेंट में पाए जाते हैं। दोस्तों, बाघों को बचाने के लिए हमने बहुत प्रयास किए। 1973 में हमने टाइगर प्रोजेक्ट लॉन्च किया था और टाइगर प्रोजेक्ट के बाद धीरे धीरे हमने प्रयास किया, अब अब जाकर के टाइगर का जो संख्या बढ़ गया है। अभी ये जो रिपोर्ट है पीएम मोदी जी ने जारी की, 50 साल पूरे हो गए हैं टाइगर प्रोजेक्ट के और स्टेटस ऑफ टाइगर्स रिपोर्ट 2022 जारी किया गया। तो फ्रेंड्स, यहां पर प्रेजेंट में आपसे पूछा जाए कितने टाइगर रिजर्व है, 53। आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि कौन सा 53 नंबर का टाइगर रिजर्व था, रानीपुर टाइगर रिजर्व 53 नंबर का टाइगर रिजर्व है। भारत में सबसे ज्यादा टाइगर कहां पाए जाते हैं? एमपी में। दूसरे नंबर पे कौन सा देश है, कौन सा राज्य है? कर्नाटक राज्य है। कब मनाया जाता है टाइगर डे? 29 जुलाई को मनाया जाता है। तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप ध्यान से देख सकते हैं और पढ़ सकते, लिख सकते हैं। दुनिया का नौवां सबसे व्यस्त हवाई अड्डा कौन सा है? Which has become the ninth busiest airport in the world. तो दुनिया का नौवां सबसे व्यस्त हवाई अड्डा है भारत का इंदिरा गांधी अंतरराष्ट्रीय एयरपोर्ट, जो कि दिल्ली में है। कहां पर है? इंदिरा गांधी अंतरराष्ट्रीय एयरपोर्ट जो कि दिल्ली में है। यहां पर आप उससे देख पा रहे हैं इंदिरा गांधी अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा, बहुत ही सुंदर है, मैं जाकर के आया हूं। तो इन आंकड़ों को एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल, जिसे हम बोलते हैं एसीआई, इसके द्वारा जारी किया गया है। यहां पर हम बात करते हैं दुनिया के सबसे ऊपर, क्योंकि ये तो नौवा है, तो सबसे ऊपर आता है Hartsfield Jackson Atlanta International Airport USA का है। सेकंड नंबर आता है डल्लास फोर्ट वर्थ एयरपोर्ट, ये भी यूएसए का है। डेनवर भी यूएसए का है। ठीक है, टॉप थ्री बता देता हूं, बाकी तो इंपॉर्टेंट है बट टॉप थ्री बता दिया। हाल ही में इंडिया जस्टिस रिपोर्ट जारी की गई 2022। न्याय तक पहुंच प्रदान करने वाला राज्यों और यूटी की सूची में सबसे ऊपर कौन सा राज्य है? Which state has topped the list of states and UTs providing access to justice as per India Justice Report? तो जस्टिस प्रोवाइड करने में, न्याय तक पहुंच प्रदान करने में यह काम सबसे अच्छा कर्नाटक ने किया है। कौन से राज्य ने किया है? कर्नाटक राज्य इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में टॉप किया है। ठीक है, तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अनुसार कर्नाटक न्याय तक पहुंच प्रदान करने वाला यूटी और स्टेट दोनों की कैटेगरी में सबसे ऊपर है। ये जो जस्टिस रिपोर्ट होती है चार पैरामीटर पर डिपेंड करती है। पहली है पुलिसिंग, वहां पे जुडिशरी कैसी है, वहां पे लीगल एड कैसा है और वहां की जेल की व्यवस्था कैसी है। हाल ही में अर्टन कैपिटल का पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया गया 2023। भारत की व्यक्तिगत पासपोर्ट रैंकिंग क्या है? What is individual passport ranking of India in Arton Capital Passport Index? तो Arton Capital Passport Index Henley Passport Index से डिफरेंट है।
तो आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक 144 है, 144 है। वहीं पे हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक 85 है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे अर्टन पूछ ले तो आप बता देंगे 144 इसकी रैंक है, ये भी बता सकते हैं। प्यारे दोस्तों, जो सबसे ऊपर कौन सा देश है अर्टन कैपिटल पासपोर्ट पावर रैंक में, तो ये है यूएई। सेकंड रैंक पर है स्वीडन, थर्ड रैंक पर है जर्मनी। चलिए, हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट जारी की गई। भारत स्वनिर्मित अरबपतियों के मामले में किस स्थान पर है? According to Hurun global rich list, India ranks at what position in terms of self made billionaires. जो सेल्फ मेड बिलियनियर्स हैं उसमें भारत तीसरे स्थान पर है, जो खुद पे खुद बने, जिनके पूर्वज और ये सब ने नहीं बनाया, खुद की मेहनत से आगे बढ़ रहे हैं। तो सेल्फ मेड बिलियनियर्स में भारत थर्ड प्लेस पर है, ठीक है। और सबसे ऊपर आता है चाइना, जहां पर सेल्फ मेड बिलियनियर्स जो हैं 891 है। सेकेंड नंबर पे यूएसए 496 सेल्फ मेड बिलियनियर्स हैं। भारत में 105 अरबपति हैं जिन्होंने खुद से अपनी पूरी संपत्ति बनाई है। हाल ही में सिपरी की रिपोर्ट जारी की गई। 2022 में कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश बना है? According to SIPRI report, which country was world's largest arms importer in 2022? तो दोस्तों भारत जो है ये सबसे ज्यादा आर्म्स इंपोर्टर वाला देश बन गया है। अभी सिपरी ने रिपोर्ट पेश की। आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि सिपरी का फुल फॉर्म क्या है, तो सिपरी का फुल फॉर्म है Stockholm International Peace Research Institute, ये इसका फुल फॉर्म है, आपसे पूछा जा सकता है। फिर से बोल रहा हूं, Stockholm International Peace Research Institute. Report के अनुसार अमेरिका पिछले पांच साल में दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बना है, जिसका पूरी दुनिया में कंट्रीब्यूशन 40% है। उसके बाद नंबर आता है रशिया का, उसके बाद नंबर आता है फ्रांस का। शिक्षा मंत्रालय के अनुसार किस राज्य की लिटरेसी सबसे कम है? Which state has lowest literacy rate according to Ministry of Education? तो शिक्षा के मामले में बिहार सबसे पीछे है, जहां पर साक्षरता दर सबसे कम है। तो ये रिपोर्ट जो जारी की गई शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी की गई। दोस्तों वर्तमान भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? तो इनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान। क्या नाम है? धर्मेंद्र प्रधान इनका नाम है, जो भारत के वर्तमान शिक्षा मंत्री हैं। इसके बाद नंबर आता है अरुणाचल प्रदेश का, फिर आता है राजस्थान का। दोस्तों सबसे ज्यादा साक्षर, सबसे साक्षर राज्य है वो है केरल, 94% यहां पे साक्षरता है। और यूनियन टेरिटरी के मामले में लक्षद्वीप है, ठीक है। चलिए।
हाल ही में Swiss firm IQ Air report जारी की गई, विश्व का आठवां सबसे प्रदूषित देश कौन है? According to Swiss firm IQ Air report, which is the eighth most polluted country in the world. तो Swiss firm IQ Air report ने बताया है कि दुनिया का सबसे पॉल्यूटेड आठवां देश भारत है। आईक्यू एयर क्वालिटी रिपोर्ट जारी की गई, फर्स्ट इन एयर क्वालिटी। तो ये जो रिपोर्ट है वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के नाम से जानी जाती है और दुनिया का आठवां सबसे प्रदूषित देश भारत को बताया है। इसके अलावा अगर बात करें अगर कौन सा देश सबसे ऊपर है तो यह है चाड, दूसरे नंबर पे है इराक, थर्ड नंबर पे पाकिस्तान, चौथे नंबर पे बहरीन, पांचवें नंबर पर है बांग्लादेश और छठवें नंबर पे बुर्किना फासो। चलिए क्लियर है, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। एसीआई एएसक्यू अवार्ड्स 2022 के अनुसार किस हवाई अड्डे को सबसे बेस्ट हवाई अड्डे का दर्जा दिया गया? Which airport has been ranked the best airport according to ACI ASQ awards 2022? तो एसीआई एएसक्यू अवार्ड्स में सबसे बेस्ट अवार्ड तिरुचिरापल्ली अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे को मिला है। किसे मिला है? तिरुचिरापल्ली अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि केरल में है। कहां पर है? केरल में है। ये जो रिपोर्ट है एसीआई के द्वारा जारी की गई, एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है और तिरुचिरापल्ली अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे बेस्ट दर्जा इसे दिया गया। यूनिसेफ के अनुसार कुपोषण से पीड़ित गर्भवती महिलाओं की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? According to UNICEF the number of pregnant women suffering from malnutrition has increased by what percent? तो इसका राइट आंसर है 25%। तो दोस्तों 25% कुपोषण बढ़ गया है, पीड़ित गर्भवती महिलाओं की संख्या में इजाफा हुआ है, ये बात बोला जा रहा है। कुपोषण किसे कहते हैं? देखिए एक बैलेंस डाइट होती है जिसमें प्रोटीन होता है, जिसमें जिसमें क्या होता है, विटामिन होता है, मिनरल्स होता है। अगर ये सब आपके शरीर में नहीं जाता तो आप कुपोषित हो जाते हैं, आप माल न्यूट्रिशन के शिकार हो जाते हैं। तो इस रिपोर्ट में बताया गया कि 12 देशों में कुपोषण से जो पीड़ित गर्भवती महिलाएं, जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, उनमें 25% का इजाफा हुआ है। रिपोर्ट ने बताया कि 1 अरब से अधिक महिलाएं और किशोरियां कुपोषण से पीड़ित हैं। यूनिसेफ की बात कर लेते हैं तो यूनिसेफ की स्थापना 11 दिसंबर 1946 को हुई है। अगर आपसे पूछा जाए कि यूनिसेफ डे कब मनाया जाता है तो हर साल 11 दिसंबर को यूनिसेफ डे मनाया जाता है और 1953 में इसका नाम बदलकर संयुक्त राष्ट्र बाल कोष किया गया था। 1953 में ये बात आप।
देखिए फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि यूनिसेफ का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है, तो ये न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में है। और ये जो स्पेशली काम करता है तो पूरी दुनिया में जितने भी बच्चे, जितनी भी माताएं हैं, उनके डेवलपमेंट के लिए काम करने का इसका काम है। दोस्तों अगर आपने अभी तक ये वाली सीरीज नहीं देखी है जिसमें पुरस्कार और सम्मान पहले से करा दिए गए हैं, तो आप इस वीडियो को जाकर के देख ले, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 जारी किया गया, भारत की रैंक क्या है? What is India's rank in the electoral democracy index? तो भारत की इलेक्टोरल डेमोक्रेसी इंडेक्स में 108वां स्थान है। आप कैसे याद रखोगे? हमारे यहाँ ज्वाइंट सेशन बुलाया जाता है जिसमें राज्यसभा और लोकसभा दोनों साथ आते हैं, वो भी एक प्रकार का डेमोक्रेसी ही है ना, जब सभी साथ में आ रहे हैं। तो 108 नंबर याद रखना, 108 नंबर का माला जपते हो तो ऐसे आप याद रखना। चुनावी लोकतंत्र सूचकांक में भारत का रैंक 108 है। यहां पर ये जो रिपोर्ट है किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो ये वी डेमोक्रेसी रिपोर्ट है। आपको याद रखना है वी डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2023 है। भारत बहुत सारे देशों से पीछे है, जैसे मैक्सिको, सिंगापुर, तंजानिया, इन सभी देशों से भारत की रैंक नीचे है। यहां पे हम बात करें तो सबसे ऊपर कौन सा देश है, तो ये है डेनमार्क। क्या नाम है? डेनमार्क सबसे ऊपर देश है। अगला प्रश्न रहा, अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? What is India's rank in the international intellectual property index? तो भारत की रैंक 42 है अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा इंडेक्स में। इंटरनेशनल जो आईपी इंडेक्स होता है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के द्वारा इसे जारी किया जाता है। आईएएस में क्वेश्चन पूछा गया है और इसमें टोटल 55 कंट्रीज शामिल किए गए, इंक्लूड किए गए और इसमें भारत का प्लेस 42 है। यहां पर सबसे ऊपर कौन सा देश आता है, तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका सबसे ऊपर है, इसके बाद यूके है, इसके बाद फ्रांस है। दुनिया का दूसरा सबसे प्रदूषित शहर कौन सा बन गया है? Which has become the second most polluted city in the world? तो देखिए मुंबई दुनिया का दूसरा सबसे प्रदूषित जो शहर है बन गया है। मुंबई ने दिल्ली को भी पीछे छोड़ दिया है। मुंबई जो कि हमारे देश की फाइनेंशियल कैपिटल कही जाती है, इसने दिल्ली को भी पीछे छोड़ा है और प्रदूषण के मामले में ये दिल्ली से भी आगे है। देखिए यहां पर अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है, तो ये लाहौर है जो कि पाकिस्तान में है।
हेनले पासपोर्ट index 2023 जारी किया गया, भारत को कौन सी रैंक मिली है? What is the rank of India in Henley passport index? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक 85 है। कौन सी रैंक है? 85 रैंक है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। अब ये जो इंडेक्स है किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो भारत में हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा जारी किया जाता है। और पहला स्थान जापान का है। किसका है? जापान। नेक्स्ट है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 जारी किया गया, भारत किसमें कौन सी रैंक है? What is the rank of India in the network readiness index 2022? तो नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में भारत की रैंक 61 है। कौन सी रैंक है? 61 है भारत की। यानी भारत जो है किस प्रकार से नेटवर्क को पहुंचा पा रहा है, ये नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स है। इसके जारीकर्ता कौन है? पोर्टुलांस इंस्टीट्यूट। 131 कंट्रीज को इंक्लूड किया गया है और सबसे ऊपर अमेरिका है और सबसे नीचे चाड है, जो कि सबसे प्रदूषित देश भी है। ग्लोबल पेंशन सूचकांक 2022 जारी किया गया, भारत की रैंक क्या है? What is the rank of India in global pension index 2022? तो भारत की रैंक 41 है, 41 स्थान पर है भारत ग्लोबल पेंशन सूचकांक में। और ये जो रैंकिंग है किसके द्वारा रिलीज की जाती है? मर्सर सीएफए इंस्टीट्यूट के द्वारा। यहां पर टोटल 44 कंट्रीज हैं और सबसे ऊपर कौन सा देश है? वो है आइसलैंड। क्या नाम है? आइसलैंड। कानून और व्यवस्था सूचकांक 2022 में सबसे पहला स्थान किस देश का है? Which country has topped the law and order index 2022? यानी लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने में सबसे ऊपर कौन सा देश है? तो ध्यान रखिएगा ये जो देश है ये है सिंगापुर। सिंगापुर सबसे ऊपर है जहां पे लॉ एंड ऑर्डर सबसे अच्छा है। सिंगापुर लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में भी सबसे ऊपर है, मैंने आपको Current Affairs में बताया है। देखिए अब इसे कौन रिलीज करता है? तो गैलेप नाम की संस्था है जिसके द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है और टोटल 121 देश इसमें शामिल है। सिंगापुर सबसे ऊपर है, सबसे नीचे अफगानिस्तान। भारत का स्थान 80 है। भारत का प्लेस कौन सा है? 80 है। क्लियर? वैश्विक भुखमरी सूचकांक जारी किया गया, भारत को कौन सा प्लेस मिला है? What is the rank of India in the global hunger index? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का प्लेस 107 है। भारत 107वें स्थान पर है, 107 स्थान पर है, आपको याद रखना है। देखिए इसको कौन जारी करता है? तो कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थुंगर हिल्फ के द्वारा जारी किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है। सबसे ऊपर कौन सा कंट्री है? ये है बेलारूस और हमारा भारत 107 प्लेस पर है। हाल ही में पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स जारी किया गया 2022, इसमें बड़े राज्यों में कौन सा जो राज्य सबसे ऊपर है जिसने पब्लिक के लिए अच्छा काम किया, और ये है राजस्थान, ये है हरियाणा।
पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में हरियाणा सबसे ऊपर है। कौन सा राज्य है? हरियाणा पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में बड़े राज्यों की श्रेणी में सबसे ऊपर है। अगर यहीं पे आपसे पूछ लिया जाए कि छोटे राज्यों की श्रेणी में सबसे ऊपर कौन सा है, वो सिक्किम है। और ये जो जारी करता है पब्लिक अफेयर सेंटर्स के द्वारा जारी किया जाता है ये इंडेक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 में कौन सा देश सबसे ऊपर है? Which country has ranked in global innovation index? यानी नवाचार सूचकांक में सबसे ऊपर कौन सा देश है? तो इस देश का नाम है स्विट्जरलैंड। क्या नाम है इसका? स्विट्जरलैंड नाम है। स्विट्जरलैंड। अब ये जो इंडेक्स है किसके द्वारा जारी किया जाता है इनोवेशन के क्षेत्र में? वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। भारत को इसमें 40 प्लेस मिला है। कौन सा प्लेस मिला है? 40 प्लेस मिला है। मानव विकास सूचकांक 2021-22 जारी किया गया, कौन सा कंट्री सबसे ऊपर है? Which country ranks first in human development index? तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में सबसे ऊपर है स्विट्जरलैंड। क्या नाम है? स्विट्जरलैंड। दोस्तों इस जो ये जारी किया गया है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया गया है और सबसे ऊपर स्विट्जरलैंड है और भारत मानव विकास सूचकांक में 132वें स्थान पर है। पोषण अभियान योजना रिपोर्ट 2022 में छोटे राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? Which state had been ranked the first in the category of small state in Poshan Abhiyan Yojana? तो पोषण अभियान योजना में सिक्किम स्टेट, जो सिक्किम राज्य है, ये सबसे ऊपर है पोषण अभियान योजना रिपोर्ट में। इस रिपोर्ट को भारत के नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है। नीति आयोग भारत की एक थिंक टैंक बॉडी है। 2015 में इसकी स्थापना की गई। प्रेजेंट में इसके प्रेसिडेंट जो चेयरमैन है वो है भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी, और जो इसके वाइस प्रेसिडेंट हैं वो है सुमन बेरी, और सीईओ कौन है? वो है बीबीआर सुब्रमण्यम। बड़े राज्यों की श्रेणी में सबसे ऊपर महाराष्ट्र है, सेकंड प्लेस पे आंध्र प्रदेश है और थर्ड प्लेस पे गुजरात है। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट जारी की गई, भारत को कौन सी रैंक मिली है? What is the rank of India in the global gender gap report? तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में भारत को 135 प्लेस मिला है। भारत 135वें स्थान पर है। ये जो वर्ल्ड जेंडर गैप रिपोर्ट होती है इसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है और इस बार का सिक्सटीन्थ एडिशन था जिसमें 146 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है और सबसे लास्ट प्लेस पर अफगानिस्तान है। भारत नवाचार सूचकांक 2022 में ओवरऑल राज्यों की रैंक में सबसे ऊपर कौन सा राज्य है? Who has topped the overall states rank in the innovation index? नवाचार में जो सबसे अच्छा काम किया है वो कर्नाटक ने किया है।
किसने किया है? कर्नाटक राज्य ने नवाचार में टॉप किया है। ये जो रिपोर्ट है नीति आयोग के द्वारा जारी की गई, थर्ड एडिशन था, सेकंड प्लेस पर तेलंगाना है। ठीक है, हमने इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में भी कर्नाटक को सबसे पहला स्थान दिया था, आपने अभी पढ़ा है। अंतिम स्थान किस राज्य का है? छत्तीसगढ़ का है। उत्तर पूर्व पहाड़ी राज्यों में रैंकिंग में सबसे ऊपर मणिपुर है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 जारी किया गया, इसमें सबसे पहला स्थान किस राज्य का है? Which state ranks first in the national food security index 2022? तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा सूचकांक में ओडिशा, जो ओडिशा स्टेट है, ये सबसे पहले स्थान पर है। जो ये रिपोर्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जारी की जाती है और सबसे ऊपर यू, सबसे ऊपर ओडिशा है और सबसे लास्ट में है गोवा। कौन सा राज्य है? गोवा। नवीकरणीय 2022 वैश्विक रिपोर्ट में सबसे पहला स्थान किसका है? Which country has topped in the renewable 2022 global status report? तो नवीकरणीय ऊर्जा क्या होती है? ऐसी ऊर्जा जो विंड एनर्जी है, सोलर एनर्जी है, ये सभी क्या है? ये सब गैर परंपरागत स्रोत हैं, ये कभी खत्म होने वाली नहीं है। इन्हें हम रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस कहते हैं और इस मामले में टॉप किया है अमेरिका ने। अमेरिका में सबसे ज्यादा नवीकरणीय 2022 की जो रिपोर्ट पेश की गई वो ज्यादा से ज्यादा रिन्यूएबल एनर्जी बना रहा है। अब इसे कौन जारी करता है? तो रिन्यूएबल एनर्जी पॉलिसी नेटवर्क के द्वारा रिलीज किया गया, ठीक है। और पहला स्थान I think मैंने अमेरिका बताया आपको, सॉरी आप इसे चाइना करें, चाइना करें, मैंने पहला स्थान अमेरिका, अमेरिका सेकंड प्लेस पर है, ठीक है। तो इसे आप चाइना करिए, चाइना सेकंड प्लेस है अमेरिका का, ठीक है। तो पहले स्थान पर चीन है, सेकंड प्लेस पर अमेरिका है और थर्ड प्लेस पे कौन सा स्थान है? भारत का है। चलिए, वैश्विक कौशल रिपोर्ट 2022 जारी किया गया, भारत की रैंक क्या है? What is the rank of India in the global skills report? तो ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट जारी की गई है और भारत इसमें 68 प्लेस पर है ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट में। आपको ये बात याद रखना है। और इसे कौन इशू करता है? तो कोर्सेरा। और सबसे पहला स्थान है स्विट्जरलैंड का, इसका स्थान है स्विट्जरलैंड का सबसे ऊपर है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 जारी किया गया, भारत की रैंक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, what is the rank of India in world press freedom index? Bharat में दिन ब दिन प्रेस की आजादी छिनती जा रही है, इस इंडेक्स के द्वारा बताया गया है। भारत अब 150 प्लेस पे पहुंच गया है।
भारत 150 प्लेस पर पहुंच गया है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में, और इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा। और ये था 20 नंबर का एडिशन। यहां पर टोटल 180 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया और पहले स्थान पर है नॉर्वे, फर्स्ट प्लेस पे है नॉर्वे और लास्ट प्लेस पर है उत्तर कोरिया। भारत का स्थान 150 है। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? What is the rank of India in the global food security index? तो ग्लोबल फूड सिक्योरिटी में भारत 68 प्लेस पर है। देखिए खाद्य सुरक्षा क्या होता है कि कोई भी गरीब भूखे पेट ना सोए, आने वाले समय तक हमारे पास इतना फूड उपलब्ध रहे, तो हर व्यक्ति को गारंटीड भोजन मिलना चाहिए, यह है खाद्य सुरक्षा। तो दोस्तों भारत इसमें 68 प्लेस पर है और सबसे ऊपर है फिनलैंड। यदि आपसे पूछा जाए कि इस इंडेक्स को कौन जारी किया है, the economist के द्वारा इस इंडेक्स को जारी किया गया है। ये जो the economist है ये जारी करता है। आज का आखिरी क्वेश्चन गाइस, कैसा लगा सेशन बताइएगा कमेंट बॉक्स पर। वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? तो वैश्विक शांति सूचकांक में भारत की रैंक 135 है। ग्लोबल पीस इंडेक्स में भारत की रैंक 135 है और ये जो जारी करता है इनका नाम है institute for economic and peace, इसके द्वारा जारी किया जाता है। 162 कंट्रीज में भारत जो है यहां पर 135 प्लेस पर है। चलिए यहां पर अगर हम बात करें दुनिया का सबसे शांत देश कौन सा है, तो ये आइसलैंड, इसके बाद न्यूजीलैंड, डेनमार्क, ऑस्ट्रिया, ये सारे इस लिस्ट में आते हैं। साथियों कैसा लगा आप लोगों को सेशन, जरूर कमेंट बॉक्स पे बताना, आप लोग कमेंट करना कि आपको सेशन कैसा लगा। और इसके अलावा मैं आप लोगों को बता दूं, आपका टेस्ट होने वाला है, आपका टेस्ट होने वाला है अनअकैडमी एप्लीकेशन पर। मैंने आपको बताया अनअकैडमी एप्लीकेशन पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो भी आपने सूचकांक पढ़े हैं उसका होगा आपका टेस्ट, इसलिए पढ़ के आना। सबसे आखिरी में आपका टेस्ट, मतलब ये जो डेट हमने बताया था, फिर से हम आपको बता दें कि जो डेट है आपकी वो है 27 मई। 27 मई को आपका यहाँ पर देखें आप, 27 मई को सुबह 10 बजे आपका टेस्ट है, 10 से लेके 10:40 तक। तो ये आप टेस्ट दीजिएगा, आपने पढ़ लिया, टेस्ट देना, बताना कितने नंबर आए और वहां पता चल जाएगा कि आपको कितना याद है। और इस प्रकार से आपकी रैंकिंग जारी होगी और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, इसकी पीडीएफ आपको राजा गुप्ता Current Affairs पे मिल जाएगी। और दोस्तों इसके बाद हम इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट, इंपॉर्टेंट डेथ, ये सारे टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। सेशन अच्छा लगा हो तो सभी दोस्तों को शेयर करिएगा और लाइक करके बताइएगा कि आपको सेशन कितना पसंद आया है।
दोस्तों अपना फीडबैक भी दीजिएगा कमेंट बॉक्स पे कि आपको कितना इंटरेस्टिंग लग रहा है सेशन और नहीं लग रहा तो ये भी बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमारा जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स है वो भी चल रहा है, मंथली भी चल रहा है, वीकली भी चल रहा है, स्टेट Current Affairs भी। तो आप बस जुड़े रहिए, बहुत कुछ मिलने वाला है। बस लगे रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। चलने का समय हो गया, इजाजत दीजिए। नेक्स्ट टॉपिक पे फिर मिलेंगे इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।